Okay guys, let's start with the first chapter of your 9th grade in physics, that is motion. अब Motion और आगे के जितने भी हम Physics के चैप्टर्स इस स्टैंडर्ड में पढ़ेंगे, they are very very interesting. The reason is कि सारे चैप्टर्स में से आप कई टॉपिक्स प्रैक्टिकली फील कर सकते हैं और जितने टॉपिक्स मैं आपको पढ़ाऊंगा उसमें से आपको कितनी जगह ऐसा लगेगा कि ये तो मुझे पहले से ही पता था, बट अब मैं आपको उसको डिटेल में बताऊंगा। So let's start. Now इस चैप्टर में हमारे पास में पहला टॉपिक है terms used to describe motion. Motion आपने शायद वर्ड पहले सुना होगा या नहीं सुना होगा, बट ये Motion को डिस्क्राइब करने के लिए सर्टेन हमारे पास में टर्म्स होते हैं, दो या तीन ही टर्म्स है और बहुत सिंपल है, हम उसके बारे में पढ़ेंगे। Then we have the rate of motion. अगर Motion चेंज हो रहा है तो किस स्पीड से, बेसिकली किस रेट से वो चेंज हो रहा है, और रेट वर्ड खुद का क्या मतलब होता है हम वो भी देखते हैं। Then we have acceleration. गाड़ियों में आपने सुना होगा ब्रेक होता है और एक्सेलेटर होता है। Now what is that accelerator and what is acceleration basically, वो भी हम देखेंगे। Then we have the graphical representation of motion. Graphs आपने मैथ्स में पढ़े हैं, क्या होता है ग्राफ और ग्राफ की मदद से हम क्या कर सकते हैं वो आपको पहले से पता है। इस चैप्टर में उसका क्या यूज होगा वो भी हम देखेंगे। And last we have the equations of motion. Now these three are very important equations of motions जो डिराइव करने बहुत सिंपल है बट उनका यूज बहुत अच्छा है। And then we have the uniform circular motion. बहुत ही ईजी सा छोटा सा टॉपिक है, वो भी हम लास्ट में देखेंगे। So let's start. Now what are the terms used to describe motion? First we have the reference point, which is also called the origin. Origin word अगर आपने ग्राफ्स पढ़े हैं मैथ्स में तो आपको पता होगा, ओरिजिन मीन्स जीरो, जहां से हम स्टार्ट करते हैं, the initial point, the start point. बहुत सारे नाम है, बेसिक मतलब क्या है, वो पॉइंट जिससे आप सारी चीज़ें अपनी मेजर करोगे, Distance, Displacement या जो भी ऐसी टर्म्स हम Motion में यूज़ करते हैं उसको हम एक जगह से मेजर करते हैं। मान लो कि आपको दुकान में या मार्केट में जाना है और आपको कोई Distance देखनी है कि मान लो आपको एक जगह पे जाना है, आप कैसे देखोगे कि वो कितनी दूर है, कहाँ से उसे मेजर करोगे? आपके घर से। मान लो दूसरी जगह जाना है तो उसको भी आप अपने घर से ही मेजर करोगे। So in this case your home is the reference point. The same thing goes for motion as well, and this is also called the origin as I just told you. Next we have the distance. अब हमारे पास में दो चीज़ें हैं, Distance और Displacement. अब Distance क्या होता है आपको पहले से पता है। Distance is the total path covered और the length of the actual path covered.
मतलब क्या हुआ, फिर से वही मार्केट वाले एग्जाम्पल में जाते हैं। घर से आप निकले और आपके पास में कोई मार्केट है, वहाँ पे आप कोई भी चीज़ लेने गए, तो आपने कितना Distance कवर किया, इधर बाई फुट और बाई कार, डजेंट मैटर, बट आप कितना चल के या कितना ट्रैवल करके गए, दैट इज कॉल्ड Distance. ये तो आपको समझ में आ गया। बट अब ये दूसरा टर्म जो है Displacement, ये भी कुछ वैसा सा ही है, बट इसको भी हम समझते हैं इसमें क्या डिफरेंस होता है as compare to the Distance. अब Distance में फिर से वही एग्जाम्पल में गए थे, मार्केट गए, सामान लिया और वापस आ गए। इसमें अगर आप अपनी Distance मेजर करो तो मान लेते हैं कि आपका मार्केट कुछ एक किलोमीटर आपके घर से दूर था, तो Distance क्या होगा, पहले आप एक किलोमीटर गए, फिर एक किलोमीटर वापस आ गए, तो टोटल Distance कितना होगा आपका, two kilometres. But when we talk about displacement, displacement means the shortest path between the initial point and the final point. Basically क्या, आपने जब भी Motion बेसिकली चलना स्टार्ट किया, उसके बाद में आप पे अपना फाइनल पॉइंट जहाँ पे Motion को रोक दिया, इन दोनों पॉइंट के बीच में जितना डिफरेंस होगा दैट इज कॉल्ड द Displacement. फिर से वही एग्जाम्पल पे जाते हैं, मार्केट गए, एक किलोमीटर ट्रैवल किया, मार्केट से वापस घर आए, फिर से एक किलोमीटर ट्रैवल किया, Distance कितना हो रहा था, दो किलोमीटर्स। बट सी, इस बार Displacement क्या होगा, आप निकले कहाँ से, घर से, फाइनली कहाँ पे आए, घर पे, तो initial point is equal to the final point, मतलब क्या होगा आपका displacement, zero. Now let's understand both of these terms with some examples. First up we have like the same example which I just taught you, market वाला ही वैसा से एक देखते हैं। मान लो एक मैन है वो जो मैंने आपको दिखाया है, ये ओ पे खड़ा है। Now this O is called origin और the reference point, so this is the reference point. अब वो मान लो कि पहले एक जगह पे गया दैट इज ऑफ फाइव मीटर्स, फिर वो आगे गया और उसने और पाँच मीटर चला, मतलब वो कहाँ पे आया, हमारे ए पॉइंट पे। अब ये ए पॉइंट कितना है रेफरेंस पॉइंट से, टेन मीटर्स, तो ए पॉइंट पे इसकी Distance कितनी हो जाएगी, दस मीटर। और अगर इस पॉइंट पे Displacement कैलकुलेट करें तो यहाँ पे आया, यहाँ से स्टार्ट किया, तो फिर से Displacement भी कितनी हुई, दस मीटर ही हुई। अब नेक्स्ट इसने क्या किया, मान लो कि ये वापस पाँच मीटर पीछे चला जाता है। मान लो कि आप चल रहे हो, आपको कुछ फील हुआ कि आपके पॉकेट से कुछ गिर गया, आप पलट के वापस उसे लेने आए, तो दूसरे पॉइंट पे बेसिकली बी पॉइंट पे आपका Distance कितना हो जाएगा, दस मीटर तो पहले चले ही थे, फिर पाँच मीटर और चले, तो पंद्रह मीटर आपका Distance हो गया। बट Displacement कितना हुआ, हमेशा देखो फाइनल पॉइंट कहाँ है, फाइव मीटर चले और इनिशियल पॉइंट तो वही है जीरो, तो इस बार Displacement कितनी हो गई, only five metres. Doesn't matter कि आपने भले पंद्रह मीटर चले हो, बट Displacement तो खाली वही देखता है आपने Motion स्टार्ट कहाँ से करी थी और एंड कहाँ पे करी।
सिमिलरली ये थोड़ा और जाता है, मान लो 10 मीटर और, और आगे जाता है, फिर पीछे जाता है और फिर आगे आता है, और इसने फाइनली अपनी Motion E पॉइंट पे यहाँ पे ख़त्म करी, about 20 metres from its initial point. तो इसमें टोटल Distance कितना हो जाएगा, पहले इसने 10 मीटर चला, तो we have O A is equal to 10 metres, फिर ये 5 गया, फिर ये 10 वापस आया, फिर वो 15 पीछे गया और फाइनली 20 और आगे चल के गया। तो Distance कैलकुलेट करना बहुत आसान होता है। क्या सारे के सारे डिस्टेंसेस बेसिकली लेंथ को एड अप कर दो, we have the total Distance. तो सबको ऐड कर देते हैं, then we have the total Distance as 60 metres. But अब Distance Displacement कैलकुलेट करना इससे भी ज़्यादा आसान होता है, क्योंकि अब तो हमें देखना ही नहीं है कि उसने ओवरऑल पाथ में किया क्या, you just need to see रुका कहाँ पे है with respect to the starting point. Start कहाँ से किया, ओ से, एंड कहाँ पे किया फाइनली ई पे जाके। ई कितना दूर था, 20 मीटर्स। Just subtract the differences. हमारे पास में 20 मीटर है, स्टार्ट कहाँ से किया, 0 से, तो Displacement कितना होगा, 20 minus 0, so is equal to 20 metres. मतलब उसने भले ही चला हो 60 मीटर, पर अपने घर से, अपने रेफरेंस पॉइंट से तो सिर्फ वो 20 ही मीटर दूर चला है। This was our linear Motion. अब थोड़ा पाथ को घुमा देते हैं, थोड़ा सर्कुलर में बात करते हैं। मान लो आपका मैन इधर खड़ा है और उसने कुछ सर्कुलर पाथ कवर करते करते इस पॉइंट पे वो आ गया, तो उसने Distance कितना लिया, उसके लिए हमें चाहिए कि ये सर्कुलर पाथ की रेडियस कितनी है। तो मान लेते हैं सर्कुलर पाथ की रेडियस है 10 मीटर्स। अब आप बताओ कि इसमें Distance क्या है और Displacement क्या है। ये पता लगाने के लिए हमें क्या चाहिए, फाइनल पॉइंट। कहाँ रुका, this is the final point. Distance कितना होगा, यहाँ से चला और यहाँ पे आ गया। अब अगर आपके पास में सर्कल का रेडियस है विच इज 10 मीटर्स, तो आप उसका आराम से क्या निकाल सकते हो, सरकमफ्रेंस। सरकमफ्रेंस क्यों निकालेंगे, क्योंकि हमें क्या चाहिए, यहाँ से लेकर यहाँ तक की Distance. सरकमफ्रेंस अगर हम कैलकुलेट करते तो हमें वो पूरे पाथ की Distance दे देता। Now because we only, we are only concerned with half of the circle, we are going to divide it by 2. What is the circumference of a circle? 2 pi r. Half क्या हो जाएगा, pi r. So the total Distance becomes pi into r. Pi is equal to 3.14 and radius is given which is equal to 10. Hence the total Distance becomes 31.4 meters. तो मतलब क्या हुआ कि अगर हम Displacement देखें तो इसने यहाँ से स्टार्ट करके यहाँ पे एंड किया तो Displacement हमारा खाली 20 मीटर्स हो जाता। ये कैसे कैलकुलेट किया, रेडियस हमारा कितना है 10, तो Displacement क्या हो जाएगा इसका एग्जैक्टली डबल द डायामीटर। तो हमारा Displacement कितना है 20, बट Distance कितना आया 31.4। तो इसके लिए शॉर्टेस्ट पाथ क्या हो जाता अगर वो यहाँ से डायरेक्ट ऐसे चला जाता। So this was the difference between Distance and Displacement with this example. Now let's talk about the types of Motion. हमारे पास में जनरली दो ही टाइप के Motion है, क्या, एक तो Uniform Motion और दूसरा Non Uniform Motion, उसका जस्ट उल्टा। अब ये Uniform Motion क्या होता है? आपने यूनिफॉर्म वर्ड अपने स्कूल में सुना होगा, आप जो यूनिफॉर्म पहनते हो। अब वो यूनिफॉर्म कैसी दिखती है? एकदम अच्छी, पूरी आयरन करी हुई। Basically it is looking very arranged, बहुत ही ज़्यादा वो अरेंज्ड लगती है। And this type of a motion is called uniform motion. वो भी काफ़ी अरेंज्ड है, एक इक्वल इंटरवल्स में इक्वल चीज़ों से वो चेंज हो रहा है। लेट्स सी एग्जैक्टली क्या होता है। मान लो आपने कार स्टार्ट करी, आप एक पॉइंट पे गए और वहाँ से आप अपनी Motion देखना स्टार्ट करते हो, विच इज़ दिस पॉइंट। अब आप देखते हैं कि 10 सेकेंड्स में आपने 50 मीटर्स कवर किया और 10 सेकेंड्स में आपने फिर से 50 मीटर्स कवर किया और 10 सेकेंड्स में आपने फिर से 50 मीटर्स कवर किया। मतलब क्या हुआ, जैसे जैसे हर 10 सेकेंड बढ़ता जा रहा है आप सेम 50 मीटर्स ही कवर करते जा रहे हो। सी अरेंज्ड Motion बहुत ही ज़्यादा आसान है, हर 10 सेकेंड में 50 metre. So this motion is called uniform motion. So basically what is that? A body is said to be in a uniform motion if it travels equal distances in equal intervals of time. जब भी हमें देखना होता है कि Motion कैसा है तो कोई भी एक हम टाइम लिमिट चूज करते हैं, मान लो 10 सेकेंड्स। देन वी सी कि हर 10 सेकेंड में वो सेम ही मेजर कर रहा है क्या Distance, 50 मीटर से, हाँ नेक्स्ट में गए फिर 10 सेकेंड में फिर से 50 मीटर से, मतलब इक्वल इंटरवल में इक्वल Distance वो कवर कर रहा है। That's why this car will be called in a uniform motion. अब इसका जस्ट उल्टा देखते हैं, that is called the non uniform motion. Just simple है, मतलब क्या, इक्वल इंटरवल्स में वो अनइक्वल Distance ट्रैवल करेगा। मतलब क्या हुआ, मान लेते हैं फिर से वही गाड़ी है, फिर से आप ही उसे चला रहे हैं और इस पॉइंट से आप फिर से Motion देखना स्टार्ट करते हैं। हाँ, 10 सेकेंड्स में आप 50 मीटर्स कवर करते हैं, बाद में आपको याद आता है कि आप किसी चीज़ के लिए लेट हो रहे हैं, तो आप क्या करेंगे, स्पीड थोड़ी बढ़ा देंगे, तो अब 10 सेकेंड में आप 60 मीटर कवर करेंगे, उसके 10 सेकेंड बाद आप 70 मीटर कवर करेंगे। बेसिकली क्या हो रहा है, हमारा इक्वल इंटरवल तो है, 10 सेकेंड्स में ही हम देख रहे हैं, बट Distance क्या हो रहा है अब चेंज, पहले 50 थी, फिर 60 हुई, फिर 70 हुई, बेसिकली स्पीड क्या हो गई, चेंज हो गई, Distance इक्वल इंटरवल में चेंज हो गया। And this motion will be called non uniform motion. So these were our types of motion. Now let's study about the next topic.